नमस्कार बच्चों, आज हम पढ़ने और समझने वाले हैं Class 10th हिंदी की हमारी वर्कशीट नंबर 40A यानी कार्यपत्रक संख्या 40 ए को। यहाँ पर ए कहाँ से आ गया तो मैं आपको बता दूँ कि इस वीक में आपको टू डेज की ही वर्कशीट मिलेगी। फोर डेज आपका ब्रेक रहेगा, हॉलीडेज रहेगी, ऑफ रहेगा, आपकी वर्कशीट नहीं आनी है। लेकिन यहाँ पर डीओई थोड़े से मजे लेने के मूड में लग रहा है, इसलिए ये जो कोटा है आपका पूरे वीक का, ये मंडे को ही पूरा कर दिया गया। मंडे को आपको ट्रिपल वर्कशीट मिलनी है, 40A, उसके बाद 40B और 40C, यानी कि मंडे को आपको तीन वर्कशीट मिलेगी। ऐसा ही कुछ साइंस के साथ होने वाला है और ऐसा ही कुछ कुछ आपका मैथ्स के साथ भी होने वाला है। तो ये आपकी 40A worksheet है, 40B और 40C worksheet को हम नेक्स्ट वीडियो में आपके साथ शेयर करेंगे। ये आपकी 11 अक्टूबर 2021 की वर्कशीट रहेगी और आज की इस वर्कशीट में हम रचना के आधार पर वाक्य को एक बार फिर से समझने की कोशिश करेंगे। बात करेंगे कि वाक्य क्या होता है, वाक्य किसे कहते हैं, वाक्य की पहचान क्या होती है, रचना के आधार पर वाक्य के कितने भेद होते हैं। एग्जाम्पल से इस कंसेप्ट को हम यहाँ पर क्लियर करेंगे। Let's begin. चलिए शुरुआत करते हैं हम आज की इस वर्कशीट की। सबसे पहले हमें समझना कि ये वाक्य क्या होता है। वाक्य सार्थक शब्दों का एक समूह होता है। सार्थक शब्द होने चाहिए, सार्थक मतलब जिसका अर्थ निकलता है, उसका एक समूह होता है जिसके द्वारा हम अपनी बात दूसरों तक पहुंचाते हैं। जैसे राधा नाचती है, अब राधा नाचती है तो यहाँ देखिए शब्द आपको समझ में आ रहा है ना, एक तो ये शब्दों का समूह है और आपको समझ में भी आ रहा है, मैं ठीक से अपनी बात को समझा पा रहा हूँ, तो ये वाक्य कहलाता है। अब जो वाक्य होते हैं उसके दो भाग होते हैं। कितने भाग होते हैं? दो भाग। एक तो होता है उद्देश्य, उद्देश्य होता है जिसके बारे में कुछ कहा जा रहा है, ठीक, और विधेय होता है जो कहा जा रहा है। तो यहाँ देखिए राधा के बारे में कह रहा हूँ ना, राधा नाचती है, राधा क्या है यहाँ पर उद्देश्य है और विधेय क्या है, नाचती है, यानी जो मैं बता रहा हूँ। ओके, तो यहाँ समझ में आ गया ना कि वाक्य क्या है। वाक्य सार्थक शब्दों का समूह होता है जिसके द्वारा हम अपनी बात को दूसरों तक पहुंचाते हैं, दूसरे हमारी बात को समझ पाते हैं। इसके दो भाग होते हैं, एक उद्देश्य होता है जिसके बारे में हम कहते हैं वो उद्देश्य कहलाता है, और जो कुछ भी उसके बारे में हम कहते हैं उसको हम बोलते हैं विधेय। ओके, अब रचना के आधार पर कि वाक्य बना कैसे, लिखा कैसा गया, उसके आधार पे जो वाक्य होते हैं उसके तीन भेद होते हैं। तो यहाँ पे जो कुछ भी आपको स्क्रीन के ऊपर दिख रहा है वो बिल्कुल भी साफ नहीं दिख रहा होगा, तो ऐसा कुछ ही वर्कशीट में आया हुआ है, इसलिए आपको ये वाला जो पार्ट है कलर्ड, ये आपको साफ नहीं दिखेगा, सिर्फ आप समझने की कोशिश करना, फील करना। ओके, और मुझे अच्छे से पता है कि आप अच्छे से फील कर पाओगे। तो यहाँ पे जो वाक्य है उसके तीन भेद होते हैं रचना के आधार पे। पहला होता है सरल वाक्य। सरल वाक्य में एक ही उद्देश्य होता है और एक ही विधेय होता है। अभी बता दिया ना मैंने, उद्देश्य क्या होता है, जिसके बारे में कहा जा रहा है। उद्देश्य क्या होता है, जो कुछ कहा जाया कहा जा रहा है तो उसको हम विधेय बोलेंगे। जैसे देखिए, सूर्योदय होने पर कुहासा जाता रहा, सूर्योदय होने पर कुहासा जाता रहा, तो ये क्या है, सरल वाक्य है। राधा नाचती है, वह स्कूल जाता है, वह अच्छा गाता है। ओके, ये सारे जो वाक्य है सरल वाक्य है, इसमें एक ही उद्देश्य होता है, एक ही विधेय होता है, सिंपल से तरीके से अपनी बात रखते हैं, तो वो होता है आपका सरल वाक्य। ठीक, जैसे आप अब पढ़ाई कर रहे हो, राधा अब पढ़ाई कर रही है, ठीक, तो ये क्या है, ये आपका सरल वाक्य हो गया। दूसरा होता है मिश्र वाक्य। मिश्र वाक्य जैसे कि नाम से ही पता चल रहा है, मिश्र, मिश्र क्या मतलब होता है इंग्लिश में कहें तो मिक्स्ड, मिक्स वाक्य होता है। इसमें क्या होता है कि इसमें एक प्रधान उपवाक्य होता है और एक आश्रित उपवाक्य होता है। इसमें दो वाक्य होते हैं, यानी कि एक प्रधान मुख्य उपवाक्य होता है और एक उसके ऊपर डिपेंडेंट उपवाक्य होता है। दोनों को मिला दें तो मिश्र वाक्य बन जाता है। अब ये दोनों जो वाक्य होते हैं कैसे मिले होते हैं, जैसे कि कि, जो, वह, जितना, उतना, जैसे, वैसे, जब, तब, जहाँ, वहाँ, अगर, यदि, ये क्या है, इन शब्दों से जुड़े होते हैं। ठीक, अब इसमें एक चीज़ और समझ में आपको अच्छे से समझना है कि इसमें जो प्रधान उपवाक्य होता है उसको अगर अलग कर दें तो अर्थ बिल्कुल समझ में आएगा, लेकिन जो आश्रित उपवाक्य को अलग कर दें तो जो अर्थ है वो ठीक से समझ में नहीं आएगा, कि बात पूरी समझ में हमें नहीं आएगी। ठीक, आप दोनों को अलग करके अगर पढ़ोगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि अच्छा इसमें दूसरा जो वाक्य है वो आश्रित है, अगर आश्रित है इसका मतलब ये मिश्र वाक्य है। यहाँ देखिए, जैसे ही सूर्योदय हुआ वैसे ही कुहासा जाता रहा। ओके, वैसे ही कुहासा जाता रहा। अब इसको अलग पढ़ें, वैसे ही कुहासा जाता, मतलब ऐसे लगता है ना अधूरा सा है, कुछ चीज़ और कहनी थी। ओके, अब इसमें जैसे ही सूर्योदय हुआ तो यहाँ तो क्लियर है कि सूर्योदय हो गया। ठीक, तो इसमें ये जो सूर्योदय हुआ ये प्रधान उपवाक्य है और इसी को आगे एक्सप्लेन किया गया है किसमें, आश्रित उपवाक्य में। अब ये देखिए जैसे और यहाँ पर जैसे, जो जैसे जैसे के बाद यहाँ पे वैसे यूज किया गया, जो जैसे और वैसे ये क्या, ये इनको प्रधान और मिश्रित जो आश्रित वाक्य है इनको मिला रहे हैं। ठीक, तो यहाँ पर यह आपका मिश्र वाक्य हो जाता है। तो मिश्र वाक्य में क्या होता है कि इसमें एक तो प्रधान उपवाक्य होता है और दूसरा होता है आश्रित उपवाक्य। आश्रित उपवाक्य होता है जो प्रधान उपवाक्य है, मुख्य वाक्य है, उसी को थोड़ा सा डिटेल में एक्सप्लेन करता है। और ये इन शब्दों से जुड़े होते हैं, जैसे कि, जो, वह, जितना, उतना, जैसे, वैसे, जब, तब, जहाँ, वहाँ, अगर, यदि। ठीक, इस प्रकार के जो शब्द समूह होते हैं इनसे ये जुड़े हुए होते हैं। अब तीसरे प्रकार के होते हैं वो होते हैं संयुक्त वाक्य। अब इसमें संयुक्त वाक्य को समझना बिल्कुल आसान है, आपको पहचानना है, सिर्फ पहचानने में कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए, क्योंकि सरल वाक्य में तो आपको पता है कि सिर्फ एक ही उद्देश्य एक ही विधेय होगा। दूसरा यहाँ पर आपको कंफ्यूजन रहेगा, कंफ्यूजन दूर कैसे हो जाएगा कि इसमें जो दो वाक्य होंगे दो सरल वाक्य होंगे, दो उपवाक्य नहीं होंगे, दो सरल वाक्य होंगे जिनके अपने पूरे अर्थ निकलेंगे। ओके, तो उनको आसानी से हम पहचान सकते हैं। और तीसरा हमारा मिश्र वाक्य रह जाएगा। जैसे इसमें देखिए कि सूर्योदय हुआ और कुहासा जाता रहा। ठीक, सूर्योदय हुआ और यहाँ पे देखिए और से जुड़े, यानी कि दोनों अलग अलग वाक्य है। सूर्योदय हुआ अलग वाक्य, कुहासा जाता रहा अलग वाक्य। ठीक, तो ये आपका यहाँ पर संयुक्त वाक्य हो जाता है। अब संयुक्त वाक्य में दोनों जो सरल वाक्य उनको जोड़ने वाले शब्द होते हैं, जैसे और, एवं, तथा, या, अथवा, इसलिए, फिर भी, भी, किंतु, परंतु, लेकिन, पर, अतः, तो, नहीं तो।
ये इस प्रकार के शब्द हैं जिनसे इन वाक्यों को जोड़ा जाता है। चलिए थोड़ा सा अभ्यास करते हैं ताकि हम थोड़ा सा और बेहतर तरीके से इनको समझ पाएँ। तो यहाँ पर हमें कुछ प्रश्न दिए गए हैं जिनको हमें हल करना है। तो यहाँ पे पहला जो हमारा प्रश्न दिया गया कि विनय बहुत मेहनती है और कक्षा में प्रथम आता है। ठीक, विनय बहुत मेहनती है और कक्षा में प्रथम आता है। तो इसमें रचना के आधार पर वाक्य का भेद बताना है। अब यहाँ पे देखिए, और से जुड़े हुए दो अलग अलग यहाँ पे सरल वाक्य है, कक्षा में प्रथम आता है, विनय बहुत मेहनती है। ठीक, तो ये कौन से वाक्य है? चलिए चार विकल्पों को देखिए तो वो सेम आपके विकल्प मिलेंगे। पहला जो ऑप्शन दिया गया सरल वाक्य है, दूसरा ये मिश्र वाक्य है, तीसरा ये संयुक्त वाक्य है, चौथा ये साधारण वाक्य है। तो इसमें सही जो आपका आंसर विकल्प रहेगा वो विकल्प रहेगा संयुक्त वाक्य, और से जुड़े हुए। ओके, तो ये क्या है? ये आपका संयुक्त वाक्य हो जाएगा। उसके बाद दूसरा दिया गया निम्नलिखित में से मिश्र वाक्य कौन सा, ये हमें पहचानना है। मैंने एक बीमार बच्चे की सेवा की। अब ये कौन सा वाक्य है? ये तो सरल वाक्य है, इसमें एक ही उद्देश्य है और एक ही विधेय है। ठीक, जो छात्र मेहनती होता वह अवश्य प्रथम आता है। ठीक, तीसरा है शिक्षिका ने क्षमा के काम की प्रशंसा की तथा उसको प्रेरणा दी। यहाँ पे तथा है, प्रेरणा दी, तो ये आपका संयुक्त वाक्य हो गया। मेजर ने स्वागत के लिए उत्साह नहीं दिखाया, तो ये आपका सरल वाक्य हो गया। अब जो ख है आपका सही विकल्प रहेगा, यानी कि जो छात्र मेहनती होता है वह अवश्य प्रथम आता है। ठीक, यहाँ पे ये जो प्रधान आपका उपवाक्य हो गया, ये आपका आश्रित उपवाक्य हो गया, तो यहाँ पर ख आपका मिश्र वाक्य है। उसके बाद तीसरा दिया गया, तीसरे को देखिए कि निम्नलिखित में से सरल वाक्य कौन सा, ये हमें पहचानना है। रात हुई और तारे चमकने लगे, तो ये तो आपका संयुक्त वाक्य हो गया। रात होने पर तारे चमकने लगे, ख हमारा विकल्प है। तीसरा दिया गया, जब रात हुई तारे चमकने लगे, ओके, जैसे ही रात हुई तारे चमकने लगे, तो यहाँ पर हमें सरल वाक्य है वो पता करना है। तो इसमें देखिए पहला जो आपका ये संयुक्त वाक्य है, ठीक, उसके बाद ये जो जब रात हुई तारे चमकने लगे, तो ये भी आपका मिश्रित वाक्य आ जाएगा, ये भी आपका मिश्र वाक्य है, तो इसमें आपका ख सही विकल्प होगा, रात होने पर तारे चमकने लगे, ये आपका सरल वाक्य है। ठीक, उसके बाद चौथा देखिए, चौथा जयंत मेले में गया वहां से कुर्सियां लाया, इसको हमें संयुक्त वाक्य में इसका रूपांतरण क्या होगा, हमें बताना है कि इसका संयुक्त वाक्य क्या बनेगा। तो यहाँ पे दिया गया कि जयंत मेले में गया और वहां से कुर्सियां लाया, ओके, जयंत मेले में गया और वहां से कुर्सियां लाया, तो ये आपका पहला विकल्प हो गया। दूसरा, जयंत कुर्सियां लाया जब वह मेले में गया। तीसरा, जयंत मेले से जाकर कुर्सियां लाया, ओके। चौथा दिया गया जब जयंत मेले में गया तो वहां से कुर्सियां लाया, ओके। तो इसमें सही जो आपका विकल्प रहेगा वो रहेगा क, जयंत मेले में गया और वहां से कुर्सियां लाया, ठीक, ये आपका संयुक्त वाक्य बन जाएगा। उसके बाद पांचवा जो हमें प्रश्न दिया गया, पांचवें प्रश्न को देखिए, कॉलेज का समारोह समाप्त होने के बाद सब विद्यार्थी घर चले गए, इसको मिश्र वाक्य में बदलना है। तो पहले दिया गया जैसे ही कॉलेज का समारोह समाप्त हुआ सब विद्यार्थी घर चले गए। दूसरा, जब कॉलेज का समारोह समाप्त हुआ तब सब विद्यार्थी घर चले गए। तीसरा, कॉलेज का समारोह समाप्त हुआ और सब विद्यार्थी घर चले गए, इनमें से कोई नहीं। तो इसमें आपका ख सही विकल्प रहेगा।
जब कॉलेज का समारोह समाप्त हुआ तब सब विद्यार्थी घर चले गए। ठीक, यहाँ पे अगर कोमा लग जाता तो हम क को भी मिश्र वाक्य में ही इंक्लूड करते, शामिल करते, लेकिन यहाँ पर अभी जो विकल्प दिए गए उसके अनुसार आपका सही विकल्प आपका ख रहेगा। एक बार फिर से देखिए, जो आपका पहला प्रश्न है उसका सही विकल्प आपका रहेगा ग, दूसरा जो आपका प्रश्न है उसका सही विकल्प रहेगा आपका ख, तीसरा जो आपका प्रश्न है उसका सही विकल्प आपका ख रहेगा, चौथा जो आपका प्रश्न है उसका सही विकल्प आपका क रहेगा, पांचवें का जो सही ऑप्शन रहेगा वो रहेगा आपका ख। उसके बाद छठा प्रश्न दिए गए। छठे प्रश्न में हमें करना क्या है कि अपनी पसंद के कोई भी पांच सरल वाक्य लेने हैं। ठीक, क्या लेना है? अपनी पसंद के कोई भी पांच हमें सरल वाक्य लेने हैं और उन्हें रचना के आधार पर वाक्य के बाकी भेदों में रूपांतरित करना है। ठीक, सरल वाक्य लिए उन्हीं को हमें बदलना है संयुक्त वाक्य में, उन्हीं को बदलना हमें मिश्र वाक्य में। यहाँ से सब कुछ आपको अच्छे से कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा। जैसे राधा नाचती गाती है, ये हो गया सरल वाक्य। अब इसको संयुक्त में बदलेंगे तो राधा नाचती और गाती है, ये हो गया इसका संयुक्त वाक्य। अब इसको मिश्र वाक्य में कैसे बदलेंगे? जो नाचती गाती है वह राधा है। ठीक, जो नाचती गाती है वह राधा। यहाँ देखिए एक प्रधान वाक्य हो गया और दूसरा यहाँ पर उपवाक्य, आश्रित उपवाक्य हो गया। उसके बाद दूसरे देखिए, दूसरा जो मैंने एग्जाम्पल लिया कि सरल वाक्य हमने लिया मोहन हंसकर बोला, मोहन हंसकर बोला, उसका संयुक्त वाक्य होगा मोहन हंसा और बोला। ठीक, मिश्र वाक्य हो जाएगा वह मोहन है जो हंसकर बोला। ओके, तो ये आपका मिश्र वाक्य बन गया। यानी एक ही वाक्य को हम यहाँ पर संयुक्त में बदल सकते हैं, उसको मिश्र वाक्य में भी बदला जा सकता है। उसके बाद तीसरा जो हमारा वाक्य दिया गया, तीसरा वाक्य हमने लिया कि तुम पढ़कर सो जाना, यह हमारा सरल वाक्य है। तुम पढ़कर सो जाना, इसका संयुक्त वाक्य होगा तुम पढ़ना और सो जाना। ठीक, मिश्र वाक्य बन जाएगा जब जब तुम पढ़ लोगे तब सो जाना। ठीक, तो यहाँ पे एक प्रधान वाक्य हो गया और एक आश्रित वाक्य हो गया। उसके बाद चौथा हमने एग्जाम्पल लिया कि अंकित की कलम छूट कर गिर गई, अंकित की कलम छूट कर गिर गई। अब इसका संयुक्त वाक्य कैसे बनेगा? अंकित की कलम छूटी और गिर गई, ये आपका संयुक्त वाक्य बन गया। और से दो उपवाक्य जुड़ गए ना, दो वाक्य, दो सरल वाक्य जुड़ गए। और मिश्र वाक्य हो जाएगा जो कलम अंकित से छूटी वह गिर गई, ये आपका मिश्र वाक्य हो गया। पांचवा जो हमें एग्जाम्पल लेना, पांचवा एग्जाम्पल है कि बादल घिरते ही मोर नाचने लगा, तो ये तो हो गया आपका सरल वाक्य। ठीक, इसमें एक ही उद्देश्य और एक ही विधेय। इसको संयुक्त वाक्य कैसे बनाएंगे? बादल घिरे और मार मोर है वो नाचने लगा। मिश्र वाक्य कैसे बनाएंगे? जैसे ही बादल घिरे मोर नाचने लगा, ये आपका मिश्र वाक्य हो गया। जैसे ही बादल घिरे मोर नाचने लगा, कोमा लगाओगे लिख सकते हो, या फिर जैसे ही बादल घिरे वैसे ही मोर नाचने लगा ऐसे भी लिख सकते हो, तब भी आपका मिश्र वाक्य ही रहेगा। तो ये थी हमारी आज की बेहद आसान वर्कशीट जिसमें हमने रचना के आधार पर वाक्य के भेद कितने प्रकार के होते हैं, किस आधार पर इनकी पहचान की जा सकती है, ये सब कुछ हमने समझा। उम्मीद करता हूँ ये वर्कशीट, ये वीडियो आपको अच्छे से समझ में आई होगी। अगर आपको ये वीडियो, ये वर्कशीट अच्छी लगी तो इस वीडियो, इस वर्कशीट को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। आज के लिए बस इतना ही। Thank you, bye bye, have a nice day. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।